अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? भाई 2021 का फाइनल फेज़ चल रहा है, कई सारे बेहतरीन स्मार्टफोन्स लॉन्च हुए इस साल में। अब भाई मसला यहाँ आता है जब एक नॉर्मल मिडिल क्लास आदमी एक नया स्मार्टफोन ख़रीदने का सोचता है तो उसके पास इतने सारे ऑप्शंस होते हैं कि वो कंफ्यूज हो जाता है कौन सी कंपनी अच्छी है, कौन सा फ़ोन बेहतर है, कौन सा पिक करना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए। तो भाई मैं यहाँ पर आपको गाइड करने के लिए अवेलेबल हूँ, क्योंकि मैं ये बात जानता हूँ कि एक मिडिल क्लास बंदे के लिए अपनी रेगुलर रूटीन से हटकर पैंतीस हज़ार रुपये जमा करना, उनको संभाल कर रखना और एक बेहतर डिवाइस के ऊपर वो पैसे लगाना बहुत बड़ी बात होती है। कोई ये आम सी बात नहीं होती, बहुत वैल्यू होती है उस बंदे के लिए उन पैसों की। तो मैं इस बात को समझता हूँ, तो मैं आपको बेहतर गाइड करूँगा। भाई मैंने आपके लिए पांच बेहतरीन डिवाइसेस सिलेक्ट की हैं, इनमें से कोई भी डिवाइस आप बाय कर पाएंगे अपने स्पेसिफिकेशंस के दायरे को देखते हुए। तो अब भाई बगैर किसी देर के इस वीडियो के पहले स्मार्टफोन की तरफ चलते हैं। अब सबसे पहला स्मार्टफोन हमने रखा है infinix note 11। ये स्मार्टफोन भाई रिसेंटली पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च हुआ है और इसकी मेन हाईलाइट है इसका डिस्प्ले। इस मोबाइल फ़ोन में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। इस फ़ोन को मैंने खुद यूज़ किया है तो मैं आपको बेहतर बता पाऊँगा। मुझे ये फ़ोन पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा, मैंने इसको काफ़ी टाइम यूज़ किया है। भाई इस मोबाइल फ़ोन का डिस्प्ले काफ़ी अच्छे कलर्स आपको दे देता है, लेकिन इसमें आपको हायर रिफ्रेश रेट नहीं मिलता। 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है तो उसमें आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। बाकी चार जी बी की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, हीलियो जी एटी एट का चिपसेट है इस मोबाइल फ़ोन में, पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी है, अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग है, पचास मेगापिक्सल का बैक कैमरा है और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। ये मोबाइल फ़ोन काफ़ी डिसेंट स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है और इसका जो डिज़ाइन है ना वो भी काफ़ी खूबसूरत है, बॉक्सी फिनिश है, यानी साइड्स फ्लैट मिलती हैं, लाइट वेट और स्लिम डिज़ाइन है इस फ़ोन का। तो डेफिनेटली मैं आपको ये फ़ोन ज़रूर रिकमेंड कर सकता हूँ। ये तकरीबन 30,000 की प्राइस में अभी कुछ हफ्ते पहले पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च हुआ था और कुछ ऑनलाइन स्टोर्स पर ये अट्ठाईस हज़ार रुपये का सेल भी हो रहा था। तो रिसेंटली आप इसकी प्राइस चेक कर सकते हो। तो ये एक ऐसा मॉडल है जो कि मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ अगर आप रिफ्रेश रेट के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, आपको एमोलेड डिस्प्ले चाहिए तो this phone can be a very good option for you I think. तो भाई सेकंड डिवाइस की बात करें तो वो मैं आपको रिकमेंड करूंगा tecno camon 18p। ये mobile phone recently Pakistani market में लॉन्च हुआ है। अभी आई थिंक दो तीन दिन पहले ही इसकी लॉन्च हमने देखी है। इसकी अनबॉक्सिंग की वीडियोस आपने डेफिनेटली बड़े क्रिएटर्स की तरफ से देखी होंगी। तो भाई ये फ़ोन भी एक काफ़ी अच्छी डिवाइस है और काफ़ी एग्रेसिव स्पेसिफिकेशंस के साथ ये फ़ोन आता है। इसमें आपको आईपीएस डिस्प्ले मिलेगा, लेकिन इसमें उन लोगों की सेटिस्फैक्शन पूरी होने वाली है जिनको ज़्यादा रिफ्रेश रेट चाहिए। इसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा, काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस होने वाला है डिस्प्ले के अंदर। हीलियो जी नाइन्टी।
का चिपसेट होने वाला है, आठ जी बी की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है। अगेन पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी है और उसी के साथ साथ एक काफ़ी डिसेंट यानी कि थर्टी वाट की फास्ट चार्जिंग भी इस फ़ोन में आपको मिल जाएगी। थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का ये मोबाइल फ़ोन लॉन्च हुआ है। आपको ऑफलाइन डेफिनेटली कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ऑनलाइन भी कुछ स्टोर पर डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो ये जो मैं आपको प्राइसेस बता रहा हूँ ना, इनको माइंड में रखिएगा, ये इनवॉइस की प्राइसेस हैं। आप अपनी लोकल शॉप पर जाएंगे, अपने सिटी में शॉप्स पर जाएंगे तो वहाँ पे आपको डेफिनेटली डिस्काउंट मिलेगा। कुछ फ़ोन्स पे दो हज़ार का, कुछ पे पच्चीस सौ का, पंद्रह सौ का, बट डेफिनेटली आपको डिस्काउंट डिफरेंट मार्केट में डिफरेंट मिलेगा ज़रूर। तो अब भाई ये था दूसरा फ़ोन जो कि मैं आपको रिकमेंड कर रहा था। एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करनी थी, अभी तक अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और भाई लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, comment सेक्शन में बताइएगा कि आप कौन सी डिवाइस पिक करने वाले हैं इस वीडियो को देखने के बाद। इस वीडियो के थर्ड स्मार्टफोन की बात करें तो वो मैंने आपके लिए सिलेक्ट किया है रेडमी की तरफ से। इसका मॉडल है redmi 10। ये मोबाइल फ़ोन एक चीज़ में ज़्यादा बेहतर नज़र आया मुझे, इसीलिए मैंने आपके लिए ये फ़ोन सिलेक्ट किया। इसमें भी आपको I P S L C D display मिल जाता है, लेकिन इसमें आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ़्रेश रेट मिलता है। ये एक चीज़ इसकी एक और फ़ोन जो आगे आपको बताने वाला हूँ उससे ज़रा बेहतर है। तो इस फ़ोन में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, चार जी बी की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, हीलियो जी एटी एट का चिपसेट है इस मोबाइल फ़ोन में, पाँच हज़ार एम ए एच की बड़ी बैटरी है, अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग है, पचास मेगापिक्सल का बैक कैमरा है और फ्रंट साइड पे है सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर। अब ये सेम टेम्पलेट्स कुछ सारी कंपनीज लेकर चल रही हैं, बस आपने ब्रांड्स को देखते जाना है कि आपको कौन सा ब्रांड ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगता है और आपके लिए कौन सी कंपनी, बाइक वाला गुजर गया, आपके लिए कौन सी कंपनी ज़्यादा बेहतर है, यानी आपको कौन सी कंपनी ज़्यादा ऑथेंटिक लगती है। इसकी कीमत थी तकरीबन थर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ जिसमें ये लॉन्च हुआ था। डेफिनेटली ऑफलाइन मार्केट में अगर ये फ़ोन अवेलेबल है तो आपको दो तीन हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा, दो हज़ार का तो डेफिनेटली मिलेगा। तो अंडर थर्टी थाउजेंड आप इस फ़ोन को कंसीडर कर सकती हो। नेक्स्ट मॉडल है अगेन टेक्नो की तरफ से, tecno camon 18t। अब ये दो स्मार्टफोन्स लॉन्च हुए हैं इस मिड रेंज सेगमेंट में टेक्नो की तरफ से, और एक tecno camon 18 प्रीमियर है जो कि ज़रा महंगा है, पचास हज़ार से ऊपर का है, तो वो हायर मिड रेंज सेगमेंट बन जाता है। तो ये जो दोनों स्मार्टफोन्स हैं मैंने आपको रिकमेंड किए हैं। tecno camon 18p को हम पहले डिस्कस कर चुके हैं अभी, और अब हम बात कर रहे हैं tecno camon 18t के बारे में। ये स्मार्टफोन भी काफ़ी डिसेंट स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है। अब मैं इसको ये तो नहीं कह सकता कि बेहतरीन स्पेसिफिकेशंस है, लेकिन मार्केट का जो इस टाइम टेम्पलेट चल रहा है ये भी उसी को फॉलो करता हुआ नज़र आ रहा है। tecno camon 18t के अंदर भाई आपको आईपीएस डिस्प्ले मिल जाएगा 60 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ। अब मैंने इससे पहले आपको redmi 10 के बारे में बताया है ना, उसमें 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आता है, तो ये एक छोटा सा एज है जो कि Redmi ज़्यादा दे रहा है, लेकिन प्राइस Redmi की थोड़ी सी ज़्यादा है। तो Camon 18T में आपको 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा, हीलियो G85 का चिपसेट मिलेगा। अब यहाँ पे कोई अपग्रेड नहीं है, कैमन 17 में भी हीलियो G85 का चिपसेट ही था। चार जी बी की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है। यहाँ पे थोड़ा बहुत डाउनग्रेड भी किया गया है क्योंकि कैमन 17 में छः जी बी की रैम हुआ करती थी, इसमें चार जी बी की रैम कर दी गई है। बाकी भाई सेम टेम्पलेट है, पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी है, अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग है। एक चीज़ इसमें ज़्यादा बेहतर इंक्लूड की गई है, यानी इसका बैक कैमरा 48 मेगापिक्सल है और इसका सेल्फी कैमरा भी 48 मेगापिक्सल है। अब वो लोग जो कम कीमत में एक अच्छे सेल्फी कैमरे वाला फ़ोन लेना चाहते हैं तो definitely Tecno Camon 18T can be a very decent option for those persons. लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि इसका आप कैमरा रिव्यू लाजमी देख लीजिएगा इस फ़ोन को बाय करने से पहले। ये मेरी रिकमेंडेशन है आप दोस्तों के लिए, क्योंकि इस फ़ोन को मैंने खुद यूज़ करके नहीं देखा। आप कैमरा रिव्यू देखेंगे तो आप जज कर लेंगे कि इसका camera front camera back camera कैसा है। अब भाई इस फ़ोन की प्राइस है तकरीबन उनतीस हज़ार रुपये जिसमें ये लॉन्च हुआ है और 100% आपको डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा, यानी कि आप ये कंसीडर कर सकते हो कि 1500 से 2000 रुपये तक मज़ीद इसमें आपको ऑफ मिलेगा। पाँचवें नंबर पे है infinix note 11 pro। ये फ़ोन अभी अभी लॉन्च हुआ है, तकरीबन मैं कल ही आई थिंक इसकी अनबॉक्सिंग देख रहा था। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए अगर आपने फ़ोन परचेज़ करना है अंडर 35,000। इस मोबाइल फ़ोन की बात करें भाई तो इसमें आपको I P S L C D display मिल जाएगा और इसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ़्रेश रेट मिलेगा। ये बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है भाई, 120 हर्ट्ज़ का रिफ़्रेश रेट काफ़ी स्मूथ फील करवाएगा इस मोबाइल फ़ोन के डिस्प्ले को। उसके बाद भाई इसमें आठ जी बी की रैम है और इसके अंदर है एक सौ अट्ठाईस जी बी की internal storage. Helio G ninety six का चिपसेट है जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है इस मिड रेंज सेगमेंट के अंदर। पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी है और 33 वाट की फास्ट चार्जिंग है। बैक साइड पे है 64 मेगापिक्सल का कैमरा और फ्रंट साइड पे है 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी शूटर। तो ये फ़ोन भी काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है। tecno camon 18p की और infinix note 11 pro की स्पेसिफिकेशंस काफ़ी हद तक सेम है, प्राइस का थोड़ा डिफरेंस है। tecno camon 18p पैंतीस हज़ार रुपये की प्राइस के साथ लॉन्च हुआ है, जबकि infinix note 11 pro launch हुआ है 34,000 की प्राइस के साथ। इसमें मज़ीद भी आपको दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अंडर 35,000 ये फ़ोन्स थे जो कि मैंने आपको रिकमेंड करने थे। अब मैं अगर आपकी जगह होता तो कौन सा फ़ोन चूज़ करता? देखो भाई, पर्सनल ओपिनियन है हर बंदे का, हर बंदा अपनी मर्ज़ी की चीज़ें जो है ना वो प्रेफर करता है, लेकिन मैं थोड़ा सा ज़्यादा एज देता एमोलेड डिस्प्ले को। अब आपने ये फैसला करना है, बात बड़ी सिंपल सी है, बड़ी आसान सी है। ये पांचों फ़ोन्स में से आप कोई भी पिक कर सकते हो। अगर आपको एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए तो इस टाइम और कोई कंपटीशन अवेलेबल नहीं है, infinix note 11 ले लो। अगर आपको हायर रिफ्रेश रेट वाला फ़ोन चाहिए तो tecno camon 18p या फिर infinix note 11 pro, इनमें से कोई एक फ़ोन पिक कर लो जिसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट हो और भाई आप लोगों ने फैसला करना है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है और आप किस लिए फ़ोन लेना चाहती हो और कंपनी भी आपको कौन सी सूट करती है, पहले किस कंपनी का फ़ोन यूज़ कर रहे हो, क्योंकि वो एक रिजेम्बलेंस क्रिएट हो जाती है, बंदा ऑलरेडी एक कंपनी का फ़ोन यूज़ कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने का। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और कॉमेंट सेक्शन में मुझे लाजमी बताइएगा कि आप इनमें से कौन से डिवाइस पिक करने वाले हो। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।